हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel Foodship. आज मैं बना रही हूं वेज मंचूरियन। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगता है ये खाने में। और मैं आज आपको बताऊंगी एकदम मार्केट जैसा वेज मंचूरियन आप घर पर किस तरीके से बना सकते हैं। यकीन मानिए, देखने में ये जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में ये कहीं ज़्यादा लाजवाब लगता है। तो आइए बनाते हैं वेज मंचूरियन। वीडियो पसंद आए तो लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एकदम बढ़िया वेज मंचूरियन बनाने के लिए ये पूरी वीडियो आप ज़रूर देखें। वेज मंचूरियन बनाने के लिए मैं ले रही हूँ गोभी, थोड़ा सा पत्ता गोभी, दो गाजर बारीक कटा हुआ, लहसुन और अदरक, पाँच छः बीन्स मैंने बारीक काट लिया है, एक छोटा प्याज लिया है इस तरीके से काट लिया है रफली, और थोड़ा सा हरा प्याज, आधी कटोरी हरा प्याज ले लिया है। मार्केट में आजकल सर्दियों के मौसम में ये बहुत आसानी से मिल जाता है। तो अब क्या करना है, इन सारी सब्जियों को हमने चॉप करना है, यानी बारीक करना है। इस तरीके से अगर आपके पास चॉपर है तो बहुत अच्छा, क्योंकि इसमें जो काम है ना बहुत आसानी से और फटाफट से हो जाता है, आलस भी नहीं आता है। अगर इस तरीके की चीज़ें हम बना रहे हैं ना तो आपके पास चॉपर होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको क्या है कि कद्दूकस करना पड़ेगा या आपको इसे ग्राइंडर में चलाना पड़ेगा। ग्राइंडर में भी चलाने से क्या है कि वो टेक्सचर नहीं आता है जो हम इस चॉपर में ला सकते हैं। तो बस तीन से चार बार ही अगर आप इसको चलाते हैं ना तो ये बहुत ही अच्छी तरह सब्जियों को एकदम बारीक कर देता है। आप देख सकते हैं बहुत ही फाइन ये चॉप होता है इसमें। तो अगर आपके पास ऐसा चॉपर नहीं है ना तो मैं कहूँगी कि आप घर के लिए एक ज़रूर ख़रीदें। बहुत सस्ता आता है, सस्ता मतलब कि ढाई सौ से तीन सौ के बीच में भी आ जाता है, महंगा भी आता है, लेकिन बहुत महंगा इसमें ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। तो बस ये जो बाकी सारी सब्जियां हैं ना इसी तरीके से हम चॉप कर लेंगे। मंचूरियन क्या होता है ना कि देखने में ऐसा लगता है कि बहुत ट्रिकी है बनाना और लगता है कि घर पर बनाना कितना सारा ताम झाम करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप एक बार इस तरीके से बना कर देखें, आप देखेंगे कि जो आपने घर पर बनाया है ना मार्केट से वो कहीं ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। और एक बार अगर आप बना लेंगे ना इस तरीके से, आपका मन करेगा बार बार बना कर खाएँ। और वैसे भी सर्दियों के मौसम में क्या है कि सब्जियां बहुत वैरायटी हमें मिलती है मार्केट में, तो जब मन करे आप इस तरीके की चीज़ें आप घर पर बना सकते हैं। तो बस ये जो थोड़ा सा मैंने इसमें प्याज डाल दिया है, थोड़ा सा हरा प्याज, इसे भी चॉप कर लेते हैं। बस आप देख रहे हैं चॉपर में कितना आसान होता है इन सब चीज़ों को बारीक करना। बस अच्छी तरह इसमें डाल देते हैं।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। तीन चम्मच ही डाला है मैंने, ज़रूरत हो तो आप एक डेढ़ चम्मच और डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें सिर्फ तीन चम्मच डाला है। तीन चम्मच ही मैदा डाला है। जितना हमने कॉर्नफ्लोर लिया है उतना ही मैंने इसमें मैदा का इस्तेमाल किया है। एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दें। बस अब इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। टाइट हाथों से एकदम मसलते हुए इसका हमने डो जैसा बनाना है ताकि हम इसके बॉल्स बना सकें छोटे-छोटे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा अदरक और लहसुन भी डाल सकते हैं, बट उतनी ज़रूरत नहीं है, वो हम ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे। बस अब मैं आपको दिखाती हूँ, अगर इस तरीके से बंध जाता है ना तो इसका मतलब है कि इसमें कॉर्नफ्लोर और मैदा सफिशिएंट है। अगर आपको गीला लगता है तो आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर या मैदा और ऐड कर सकते हैं। तो बस इसी तरीके से सारा जो बॉल्स है ना बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए इसे हमने लो से मीडियम फ्लेम के बीच में फ्राई करना है। ये ध्यान रखें धीमी आंच पर ही फ्राई करें। इससे क्या है, ये जो बॉल्स हैं अंदर तक बहुत ही अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा। जल्दबाजी में इसे फ्राई ना करें। एक बार तेल गर्म हो जाने के बाद ना गैस का फ्लेम लो से मीडियम के बीच में कर लें। बस हल्के हाथों से इसे चलाते हुए फ्राई कर लें। थोड़ा सा समय तो ज़रूर लगता है इन सब चीज़ों को बनाने में, लेकिन जो रिज़ल्ट आता है ना वो बहुत अच्छा लगता है और फिर मन करता है कि इसे बार-बार बनाकर खाएं। बस हल्के हाथों से चलाते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। बस आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। तो अब इसे बाहर निकाल लेते हैं। और मैंने इसे धीमी आंच पर ही फ्राई किया है। गैस का फ्लेम हाई पर या मीडियम पर भी नहीं करना है। लगातार हमने इसे धीमी आंच पर यानी लो से मीडियम फ्लेम के बीच में ही फ्राई करना है। बाकी के सारे जो बॉल्स हैं ना उसको भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। बस अब ये भी अच्छी तरह फ्राई हो गया है तो इसे बाहर निकाल लेते हैं। इसे मैं बना रही हूँ ग्रेवी के साथ। तो ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। एक मिक्सिंग बोल लें और उसमें डाल दें एक चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच चिली सॉस डाल दें। ये आप डायरेक्ट पैन में भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से चीज़ें इकट्ठा करने से क्या है ना, हम बहुत ही अच्छे से काम कर पाते हैं। एक छोटा चम्मच टोमेटो केचप डाला है मैंने, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच या स्वाद के अनुसार आप नमक डाल दें और उतना ही आधा छोटा चम्मच इसमें मैंने काला नमक डाला है। बस अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं।
बस अब एक दूसरा मिक्सिंग बोल लें और उसमें डाल दें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर यानी कि कॉर्न स्टार्च और थोड़ा सा इसमें पानी डाल दें। ये ग्रेवी को थिक करने का काम करती है। बस अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब जिस तेल में हमने बॉल्स को फ्राई किया था ना, उसी में से दो चम्मच तेल हम पैन में ही छोड़ देंगे, बाकी का तेल निकाल दें। गरम हो जाने दें, उसके बाद इसमें डाल दें लहसुन और अदरक। थोड़ा सा प्याज जो मैंने बचा लिया था वो डाल देते हैं और थोड़ा सा ये जो ग्रीन अनियन यानी कि हरा प्याज है वो डाल दें। अगर आपके पास शिमला मिर्च है तो थोड़ा सा आप शिमला मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस चला लेते हैं इसे। बहुत ही सिंपल होता है और ये सारी चीज़ें क्या है ना, आपको हाई फ्लेम पर करना है। इसमें कम आँच नहीं होता है, बस इसे हाई फ्लेम पर ही हमने पकाना है। और ये जो हमने सॉस का मिक्सचर तैयार किया था उसे डाल दें। थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। एक कप के करीब पानी डाला है मैंने थोड़ा थोड़ा करके। एक हल्का सा उबाल आने दें, तब हम ये जो कॉर्न स्टार्च का घोल है उसे डालेंगे। वो भी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ पूरा नहीं डाल दें, जितना हमें ज़रूरत होगा ना उतना ही हम डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, या आपको अगर सूखा मंचूरियन बनाना है यानी एकदम लिपटा हुआ बनाना है तो आप इसमें पानी की मात्रा यानी आधा कप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा टेस्ट कर लें, अगर किसी चीज़ की कमी लगती है तो आप वो चीज़ डाल सकते हैं। मैंने टेस्ट किया है तो इसमें मैं थोड़ा सा चिली सॉस और थोड़ा सा काली मिर्च और डाल रही हूँ जो कि मुझे कम लग रहा था, और थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। ये चीज़ें आप बाद में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। बस इसमें बहुत ही अच्छा सा उबाल आ गया है। मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आपको तीखा पसंद है तो थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर आप डाल सकते हैं। बस अब जो हमने बॉल्स फ्राई करके रखा है ना, उसे डाल दें। तो आप देख रहे हैं ये वेज मंचूरियन बनाना कितना आसान है। बहुत ही जल्दी ये बनकर तैयार हो जाता है। बस थोड़ा सा उबाल लेंगे इसे, मतलब एक से दो मिनट ही उबालना है, इससे ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं होती है। बस थोड़ा सा ये हरा प्याज इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दें। अब ये सर्व करने के लिए तैयार हो चुका है। तो देखा आपने कितना आसान है ये वेज मंचूरियन बनाना, और आप यकीन माने इसका जो स्वाद है ना, मतलब मार्केट से कहीं ज़्यादा अच्छा लगता है। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आने वाला है और आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन को भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है ना वो आपको सबसे पहले मिले।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.